Hi guys, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम बनाएंगे Aloo Ke Parathe. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लेंगे 2 कटोरी आटा, आधा छोटा चम्मच हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। तो अजवाइन को हम इस तरीके से क्रश करके डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे, 1 चम्मच तेल डाल देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका डो तैयार कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है और ना ही बहुत ज़्यादा टाइट रखना है। नॉर्मल डो हम तैयार कर लेंगे। अब डो तैयार है। अब हम इसे ढककर साइड में रख देंगे और तब तक हम इसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पे लिया है ये आधा इंच अदरक, 2 लहसुन की कली, तो लहसुन ज़्यादा नहीं डालना है, और ये 3 हरी मिर्च। तो इसे हम कूट लेंगे। इसे हम बारीक पीसेंगे नहीं, बस इसे हमें कूट लेना है। तो आप चाहे तो इसे बारीक काट करके भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए डाल दिया है। कढ़ाई अब गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें 1 से 2 चम्मच तेल डाल देंगे। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। तेल को गर्म होने देंगे। तेल अब गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और जीरा को हम थोड़ा क्रैक होने देंगे। और फिर हम इसमें डाल देंगे एक प्याज। प्याज को हमने इस तरीके से कट कर लिया है। प्याज को हम सॉफ्ट होने देंगे। तो अब प्याज सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा फ्रेश मटर डाल देंगे। तो मटर ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं, पर आलू पराठा में मटर का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। जल्दी से मटर पक जाए तो इसके लिए हम इसमें नमक डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे। मिला लेंगे इसे। फ्लेम को हम लो टू मीडियम कर लेंगे और इसे ढक देंगे ताकि मटर जल्दी से पक जाए। बीच बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे। तो अब मटर सॉफ्ट हो चुका है। इसे हम इस तरीके से थोड़ा हम इसे मैश कर लेंगे इस तरीके से।
और अब हम इसमें ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च कुटा हुआ डाल देंगे। इसे हम थोड़ी देर भून लेंगे। और अब हम इसमें 3 आलू डाल देंगे, जिसे मैंने छील कर मैश कर लिया है। मिला लेंगे इसे। और अब हम इसमें थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, तो तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब हम इन सभी चीज़ों को मिला लेंगे और मिलाते हुए हम इसे 1 मिनट के लिए भून लेंगे। और अब हम इसमें ये बारीक कटा हुआ हरी धनिया डाल देंगे। इसे भी डालकर हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। अब आलू मसाला तैयार है, तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने देंगे। इधर आटा भी सेट हो चुका है, तो इसे हम एक बार मिला लेंगे। इसका हम छोटा छोटा लोई तोड़ लेंगे। अब हम इसमें से एक लोई लेंगे और इसे हम गोल कर लेंगे। इसमें हम सूखा आटा लगाएंगे और इसे हम कटोरी की तरह इस तरीके से बना लेंगे। और इसके बीच में हम ये आलू मसाला डालेंगे और इसे हम इस तरीके से पैक कर लेंगे। इसमें हम फिर से सूखा आटा लगा लेंगे और इसे हम बेल लेंगे। अगर ज़रूरत हो तो इसके ऊपर आप फिर से सूखा आटा डाल सकते हैं। इसे हम इतना मोटा रखेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे। और इसी तरीके से हम 2-4 पराठे बेलकर तैयार कर लेंगे।
पराठे सेकने के लिए यहाँ पे मैंने तवा गर्म होने के लिए डाल दिया है और तवा गर्म हो चुका है। तो अब हम इसके ऊपर पराठा डाल देंगे और इसे हम एक तरफ से सिकने देंगे। और जब ये एक तरफ से थोड़ा सिक जाए फिर हम इसे पलट देंगे और इसके ऊपर हम घी लगा लेंगे। फिर से इसे हम पलट देंगे। इस तरफ से भी हम घी लगा लेंगे। अब हम इसे दोनों तरफ से पलटते हुए सेक लेंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। अब ये दोनों तरफ से सिक चुका है तो अब हम इसे निकाल लेंगे और सेम तरीके से हम बाकी के बचे हुए पराठे को भी सेक लेंगे। तो अब Aloo Ke Parathe बनकर तैयार है। तो आप भी इस Recipe को एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आज की ये Recipe आपको कैसी लगी। अगर आपको आज की Recipe अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।